नमस्कार दोस्तों, मैं जतिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Crypto Money Mantra के एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bitcoin के चार्ट एनालिसिस के बारे में। डिटेल में बात करेंगे एकदम कि क्या कुछ यहाँ पर हमको दिख रहा है चार्ट के ऊपर, क्या यहाँ से Bitcoin का प्राइस कुछ समय बाद ऊपर जाएगा और अगर ऊपर जाएगा तो कहाँ तक जाएगा, कब जाएगा, कैसे जाएगा, ये सारी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। और साथ ही साथ बात करेंगे ऑल्ट कॉइन्स के बारे में भी कि क्या यहाँ से ऑल्ट कॉइन्स एक बाउंस बैक ऊपर की तरफ लेंगे या फिर और ज़्यादा नीचे की तरफ जा सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे। और अगर यहाँ पर मार्केट अगर ऊपर जाएगा भी तो कब से एक्सपेक्टेड है ये सारी चीज़ें, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं हम आज के इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल दबा लीजिएगा, बेल आइकन को भी ऐसे दबा लीजिएगा ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिल सके हमारे वीडियो से रिलेटेड। और साथ ही साथ इस वीडियो का जरूर लाइक कर दीजिएगा ताकि हमको मोटिवेशन मिल सके आप सब लोगों के लिए ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम चलेंगे फटाफट हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर, जहाँ पर हम यहाँ पर बात करेंगे प्राइस के बारे में, क्या पे क्या कुछ प्राइजेस चल रहे हैं। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं। ये मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर आ चुका हूँ, जहां पर आप देख सकते हैं कि बीटीसी का प्राइस चल रहा है 38,244 और इथेरियम का प्राइस चल रहा है 2630। और यहाँ पर एकमात्र जो क्रिप्टो करेंसी है XRP, this is going good. Otherwise अगर आप बाकी सारी क्रिप्टो करेंसीज देख लें तो यहाँ पर जो है ओवरऑल जो है मार्केट के अंदर गिरावट जो है बनी हुई है। सिर्फ XRP ही एक ऐसी क्रिप्टो करेंसी है जिसके अंदर की यहाँ पर हमको थोड़ी सी उछाल यहाँ पर देखने को मिल रही है। अदरवाइज सारी क्रिप्टो करेंसीज जो है यहाँ पर मार्केट में गिरावट यहाँ पर बनी हुई है, राइट। तो यहाँ पर डाउन ट्रेंड में है मार्केट अभी इस समय पे एट प्रेजेंट। और यहाँ पर अगर हम चलते हैं यहाँ पर बीटीसी के चार्ट के ऊपर, तो ये रहा बीटीसी का चार्ट। कुछ समय पहले हमने जब यहाँ पर बातचीत करी थी तो आपको बताया था कि 38,800 के आसपास जो है एक Bitcoin का प्राइस यहाँ पर जो अगर आता है तो वहाँ पर एक सपोर्ट होगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली Bitcoin ने आज उस सपोर्ट को भी यहाँ पर जो ब्रेक कर दिया है। अब अगर मैं इसके नीचे अगर मैं फर्दर सपोर्ट की बात करूं तो further support is round about 37,200 300 के अप्रॉक्सीमेटली जो कि बैठेगा, राइट। 200 37,200 300 के अराउंड जो वो सपोर्ट है। और वहाँ के आसपास से या फिर थोड़ा बहुत आसपास के एरिया से जो है वो हो सकता है कि सपोर्ट यहाँ पर लेकर Bitcoin जो है वो यहाँ पे बाउंस भी करे। लेकिन यहाँ पर जो मेजर चीज़ है, ये जो आपने हमने जो ये जो ट्रेंड लाइन ऊपर ब्रेक होते हुए देखी थी, जो आप मेरे चार्ट के ऊपर ये जो ऑरेंज कलर की ट्रेंड लाइन यहाँ पर ब्रेक होकर ऊपर जाते हुए देख रहे हैं, उसके बाद इसका रीटेस्टिंग अभी तक एक बारी भी नहीं हुआ है। ये सारी चीज़ें हम पहले भी बात कर चुके हैं कि इसकी रीटेस्टिंग नहीं हुई है। लेकिन अगर आप इसको रीटेस्ट करना हो तो ऑफकोर्स यहाँ पर मार्केट को बत्तीस हज़ार डॉलर के भी नीचे आना पड़ेगा। यहाँ पर ऐसा होना कितना ज़्यादा पॉसिबल है ये कहना तो अभी फ़िलहाल के लिए थोड़ा सा मुश्किल है कि यहाँ पर मार्केट बत्तीस हज़ार डॉलर तक भी आ जाएगा क्या, लेकिन यहाँ पर अगर हम एक चीज़ देखें तो वो यही चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ पर एक तो ये लोअर हाई बना था, राइट, यहाँ पर ये लोअर हाई बना था, साथ ही साथ ये जो लो था ये भी ब्रेक कर कर मार्केट नीचे की तरफ चला गया, तो ये ऑफकोर्स यहाँ पर सपोर्ट ब्रेक है, इसीलिए मार्केट जो है वो नीचे की तरफ आया है यहाँ पर। और अभी फिलहाल के लिए thirty eight thousand two hundred के अप्रॉक्सीमेटली Bitcoin ट्रेड कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर हम बात करें तो देखिए लॉन्ग टर्म में ऑफकोर्स बीटीसी बुलिश होने वाला है और बीटीसी का जो टारगेट होगा वो मैं आप सब लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं आज कि मुझे क्या कुछ लगता है कि बीटीसी का टारगेट कहां तक जा सकता है और कब जा सकता है। तो देखिए इस चीज़ के लिए मेरे को एक नया चार्ट जो है बीटीसी का वो खोलना पड़ेगा, वो ये भी फिलहाल के लिए बाइनांस का चार्ट है। तो मैं यहाँ पर किसी और एक्सचेंज का चार्ट खोल लेता हूँ जो कि लगभग लगभग बहुत ही ज़्यादा सिमिलर है, राइट। तो इस चीज़ के लिए मैंने यहाँ पर ये चार्ट खोल लिया है, आप इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, अच्छे तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा, तब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि मैं एक्चुअली कहने क्या लगा रहा हूँ। यहाँ पर ये वीकली चार्ट है, देखिए वीकली चार्ट के ऊपर मैं आपको एलॉइट वेव के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा, राइट। एलॉइट वेव में अगर हम देखेंगे तो जब Bitcoin ने यहाँ पर अपना बॉटम बनाया था, करीब करीब अगर हम बात करें तो जो बॉटम था वो राउंड अबाउट यहाँ पर तीन हज़ार एक सौ छप्पन का था, राइट। और यहाँ से मार्केट गया ऊपर चौदह हज़ार पे, फर्स्ट वेव कंप्लीट करी, राइट। उसके बाद सेकंड वेव हम सब लोग जानते हैं कि सेकंड वेव डाउन आती है, तो सेकंड वेव डाउन यहाँ पर आई थर्टी एट हंड्रेड के अप्रॉक्सीमेटली, जिसने कि बॉटम को ब्रेक नहीं किया था, मतलब कि इकतीस सौ छप्पन के नीचे नहीं गया था। तो सेकंड वेव यहाँ पर कंप्लीट हुई। देन यहाँ पर लॉन्गेस्ट वेव जो होती है हम सब लोग जानते हैं that is a third wave, जहां की मार्केट चला गया थर्ड वेव में ऊपर की तरफ, एंड देन फोर्थ वेव में करेक्शन ली, एंड देन फिफ्थ वेव फिर से ऊपर की तरफ यहाँ पर खत्म हो गई सिक्सटी नाइन थाउजेंड पे, और उसके बाद यहाँ पर जो है मार्केट गिर रहा है। तो ये जो है पांच वेव यहाँ पर जो है यहाँ पर बनी। लेकिन व्हाट इज नेक्स्ट, इसके बाद क्या एनालिसिस बनती है? तो देखिए इसके बाद की एनालिसिस भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसके बाद क्या हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, अब इसके बाद ए बी सी करेक्शन, जिसके अंदर की जैसे कि इसके अंदर भी फर्दर इसके में भी करेक्शन होती है। अगर मैं वन टू थ्री फोर फाइव बोलूँ तो two wave is a corrective wave, यहाँ पर जो फोर्थ वेव है that is also corrective wave. लेकिन अब ए बी सी करेक्शन कैसे होता है? ए बी सी करेक्शन होता है ए वेव नीचे एंड देन बी वेव ऊपर and then C wave further और ज़्यादा नीचे, राइट, कुछ इस तरीके से। अब ये सी वेव कहाँ तक जाएगी हमें नहीं पता, लेकिन यस हम बी वेव के लिए थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं कि बी वेव कहाँ तक जाना चाहिए, राइट। ये सब कुछ चीज़ों के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। तो देखिए अब यहाँ पर एट प्रेजेंट हम लोग ए वेव के आसपास यहाँ पर हैं और हो सकता है कि बी वेव जो है स्टार्ट भी हो चुकी हो, लेकिन बी वेव के अंदर भी देखिए बी वेव के अंदर फर्दर यहाँ पर कुछ सब वेव्स होती हैं जिसमें कि हम वन टू थ्री फोर फाइव, कुछ इस तरीके से करके यहाँ पर हम लोग देखते हैं, राइट। कुछ इस तरीके से चीज़ें चलती हैं। तो यहाँ पर ये जो वन टू थ्री फोर फाइव करके जो चलता है सारा कुछ, जो सिनेरियो जो बनता है, ये क्यों, ये क्या कुछ और कैसे कैसे सब कुछ चीज़ें बनती हैं, इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे कि बी वेव जो है वो इस तरीके से यहाँ पर ऊपर की तरफ जा सकती है एंड then अकॉर्डिंगली जो है मार्केट बिहेव कर सकता है। तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर मार्केट किस तरीके से कहाँ तक ऊपर जा सकता है। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है, आप सब लोग जानते हैं कि support become resistance and resistance become support, right. और यहाँ पर जब मार्केट ऊपर की तरफ जब जा रहा था, यहाँ पर फिफ्थ वेव में, ये वाली जो वेव थी इसके अंदर जब ये मार्केट ऊपर गया, तो हम सब लोग जानते हैं कि यहाँ पर इस एरिया में, राइट, इस एरिया में आप देख रहे हो कुछ जो है वो कुछ समय तक सपोर्ट जो है वो बना हुआ था। तो यहाँ पर मैं एक सपोर्ट लाइन बना देता हूँ, राइट, कुछ इस तरीके से, राइट। मैंने ये सपोर्ट लाइन बनाई and this support is somewhere around sixty one thousand dollars, sixty thousand और सिक्सटी वन थाउजेंड डॉलर्स के अप्रॉक्सीमेटली ये सपोर्ट है, राइट। मैं यहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड का अराउंड है, तो मैं इसको सिक्सटी वन थाउजेंड एक, एकदम राउंड फिगर कर लेता हूँ ताकि मेरे को यहाँ पर जो एक सपोर्ट मिल जाए कि क्या कुछ एग्जैक्टली जो यहाँ पर चल रहा है। सिक्सटी वन थाउजेंड और नीचे का एरिया कुछ यहाँ पर था जो कि फिफ्टी सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास था, राइट। तो ये मैंने एक लाइन यहाँ पर भी बना ली है कुछ इस तरीके से, राइट। तो ऐसे हो गया। नाउ अगर मैं इस चीज़ को अगर मैं देखूं तो हम सब लोग जानते हैं कि जब भी मार्केट रिवर्सल लेता है तो फिबोनाची के हिसाब से लेता है, राइट। तो ये मैंने यहाँ पर बनाया एक यहाँ पर फिबोनाची लेवल कुछ इस तरीके से, राइट। और जब मैंने इस तरीके से फिबोनाची लेवल बनाया तो हम लोग अभी भी देखेंगे तो यहाँ पर ये जो फिबोनाची लेवल था थर्टी एट परसेंट वाला, इसके नज़दीक से जो है मार्केट जो रिजेक्ट हुआ है, राइट। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि ये भी एक सपोर्ट था और उसी के आसपास यहाँ पे गया, support become resistance, resistance become support, right. उसी के इसी का रूल फॉलो करते हुए प्लस फिबोनाची का रूल फॉलो करते हुए वहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आ गया, राइट। तो मैं यहाँ पर ये जो सर्कल्स बनाए हैं इनको हटा देता हूँ और यहाँ पर देखते हैं कि अगर यहाँ पर ये वेव हुई, जिसमें कि मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले बताया कि ये अगर फर्स्ट वेव ऊपर थी, second wave down, third wave ऊपर, fifth wave, fourth wave down and then fifth wave up, right. कुछ इस तरीके से अगर हुआ तो यहाँ पर मार्केट कुछ इस डायरेक्शन में इस तरीके से चल सकता है। So now what is next, ऐसे सिचुएशन में क्या कुछ एक्सपेक्ट करें और क्या कुछ यहाँ पर देखें, राइट। तो ऐसे सिचुएशन में हम सब लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर ऊपर लेवल, यहाँ पर ये जो सिक्सटी वन थाउजेंड का ये जो मैंने लेवल यहाँ पर बनाया था, उसी के आसपास ही यहाँ पर seventy eight percent, seventy eight point six percent वाला रिट्रेसमेंट भी है। तो यहाँ पर अगर ये मार्केट अगर ऊपर जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये वन टू थ्री फोर फाइव ऊपर कर, करते हुए जा सकता है, one two three four five, right, कुछ इस तरीके से। तो ये जो मार्केट जब ये ऊपर की तरफ जाएगा इस तरीके से, तो यहाँ पर ये बेसिकली होगा जहाँ पर कि बी वेव कंप्लीट हो जाएगी।
बी वेव के अंदर होती हैं, जो कि होती हैं सारी की सारी one two three four five waves, right. क्योंकि एक इंपल्सिव वेव होता है बी वेव, उसके अंदर one two three four five यहाँ पर हो सकता है। ये A wave, A wave down, B wave कुछ इस तरीके से अप, एंड यहाँ पर सी वेव डाउन, राइट, कुछ इस तरीके से। तो देखिए अब हमको बात करनी है कि जो बी वेव है, ये बी वेव का टॉप जो है, जहां पर हम 61,000 के आसपास बात कर रहे हैं, इनफैक्ट यहाँ पर हम अगर बात करें तो 57,000 से लेकर 61,000 के आसपास हो सकता है, थोड़ा बहुत और ऊपर नीचे भी हो सकता है। लेकिन जो कैंडल क्लोजर्स होंगी, जो वीकली कैंडल क्लोजर होगी, जो डेली कैंडल क्लोजर होंगी, उनका मेन यहाँ पर मकसद होगा कि उनको जो है वो इसके नीचे आसपास क्लोजर कराया जाए बेसिकली, राइट। तो वीकली कैंडल क्लोजर अगर इसके नीचे अगर हो जाए और थोड़ा बहुत अगर कुछ इस तरीके से करके अगर मार्केट अगर ये ऊपर की तरफ अगर निकले एंड then फिर फर्दर अगर ये डाउन इस तरीके से आए तो दैट इज परफेक्टली फाइन. लेकिन यहाँ पर ये बी वेव ऊपर की तरफ निकल सकता है, जहां पर कि ऑल टाइम हाई ब्रेक नहीं होगा। तो बी वेव का जो एक जो मेन जो चीज़ है वो ये है कि जब ये यहाँ पर मार्केट नीचे की तरफ ए वेव आया और बी वेव जब ये ऊपर जाएगा तो ये अपना ऑल टाइम हाई जो बना हुआ है इसको ब्रेक नहीं करेगा, उसके बहुत नज़दीक जा सकता है लेकिन उसको ब्रेक नहीं करेगा। And then further C wave down. और सी वेव का ये होता है कि जो ए वेव आई थी, जिसका जो बॉटम था ए वेव का, उसके भी नीचे जा सकता है मार्केट, राइट। तो यहाँ पर ये सारी सिचुएशन जा सकता नहीं है, इनफैक्ट जाता ही है, सी वेव का यहाँ पर यही रूल है। तो ऐसे सिचुएशन में हमको जो है कुछ समय का इंतजार करना होगा मार्केट को ऊपर जाने का। और ऑफ कोर्स ऐसा कब हो सकता है, इस सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें कि मार्केट कब ऊपर जा सकता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा एक आ, एक एनालिसिस का पार्ट भी होता है, लेकिन हिस्ट्री भी कुछ नाम की चीज़ होती है जहां पर कि हम हिस्ट्री देखें कि मार्केट में जो मोमेंटम है वो कब आना शुरू होता है आफ्टर न्यू ईयर। क्योंकि अभी हम अगर देखें कि नया साल आए हुए करीब करीब अब डेढ़ महीना से ज़्यादा जो है वक्त जो है वो निकल चुका है और यहाँ पर अभी तक हमको कोई भी एक अच्छी खासी रैली देखने को मिली नहीं है जैसे कि हमने पिछले साल देखी थी। लेकिन अगर हम अभी एट प्रेजेंट अगर हम देखें तो यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हो रही हैं, वॉर सिचुएशन भी है यहाँ पर और फेड रिजर्व का भी यहाँ पर आ रहा है कि मार्च में जो इंटरेस्ट रेट वगैरह इंक्रीज कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें निकल निकल कर आ रही हैं। सो, आने वाले वक्त के अंदर जो चीज़ एक्सपेक्टेड है वो एक्सपेक्टेशन कुछ ऐसी है कि हर साल हमने जो एक ट्रेंड देखा है मोस्टली वो ये देखा है कि ऑल्ट सीजन जो निकल कर आता है वो निकल कर आता है मई मंथ में, राइट। मई मंथ में या मई और जून मंथ में हमको निकल कर देखने देखने को मिलता है बेसिकली मई जून के आसपास। तो एट प्रेजेंट भी हम लोग यही चीज़ें कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं जहां पर कि मार्केट में जो उछाल है वो अप्रैल मंथ के बाद में, ये 15 अप्रैल के बाद में जो है हमको एक उछाल देखने को मिल सकता है, जहां पर कि यूएस के टैक्सेशंस भी जो है वो ओवर हो गए होते हैं। और ओवरऑल जो वर्ल्ड वाइड अगर मैं मार्केट की अगर मैं बात करूं तो वहां पर लोगों के पास अब नया फाइनेंशियल ईयर में एंटर करने के लिए एक पैसा भी होता है, सारी चीज़ें होती हैं। एंड then वहां पर एक उछाल देखने को मिलता है जहां पर कि हमको मार्केट थोड़ा सा ग्रो करते हुए नजर आ जाता है मई मंथ के आसपास। मई अगर मैं मंथ बात करूँ तो इज़ अ मंथ जहाँ जो कि सारी मार्केट्स के लिए लगभग लगभग जो है वो अभी तक हिस्ट्री कहती है कि ज़्यादातर समय तक जो है वो बुलिश रहता है, राइट। ऐसा कोई पक्का नहीं है कि ऐसा होगा ही, लेकिन मई मंथ जो है वो यूजुअली बुलिश रहता है। अगर आप यहाँ पर ऑल्ट कॉइन का पिछली बारी का सीजन भी देखोगे, जहां पर कि ऑल्ट कॉइन सीजन आया था पिछली बारी, वो भी मई मंथ में हमको देखने को नजर आया था। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उम्मीद बढ़ जाती है कि यहाँ पर मार्केट जो है वो मई मंथ के अंदर हमको नजर आएगा, अप्रैल के बाद ऑनवर्ड्स जो है वो यहाँ पर नजर आएगा कि यस यहाँ पर जो है बेसिकली ऊपर की तरफ जा सकता है। इनफैक्ट मैं कहूँगा कि अप्रैल मंथ से शुरुआत हो सकती है एंड then मई मंथ में जो है वो मार्केट अच्छा खासा ऊपर की तरफ हमको नजर आ सकता है। हो सकता है कि थोड़ा बहुत मार्केट जो है अभी कुछ समय में हमको बाउंस करता हुआ नजर आए, तो लेट्स सी क्या कुछ होता है, लेकिन एट प्रेजेंट ये सारी सिचुएशन जो है कि चल रही है। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा बात करते हैं ऑल्ट कॉइन्स रिलेटेड भी, तो मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर दोबारा आ जाता हूँ एक बारी। तो ये रहा हमारा कंप्यूटर स्क्रीन और मैं यहाँ पर अभी बीटीसी डोमिनेंस का चार्ट जो है वो खोल लेता हूँ। और बीटीसी डोमिनेंस का अगर हम चार्ट खोलें तो देखेंगे कि यहाँ पर बेसिकली अभी जो है फिलहाल के लिए बहुत ही ज़्यादा बीच में यहाँ पर मार्केट ये जो है रुका हुआ है इस जोन के अंदर, राइट। ना ही तो सपोर्ट ब्रेक हुआ है, ना ही तो रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ है, एट प्रेजेंट ये बीच में है। तो यहाँ पर अभी जो है ऑल्ट कॉइन्स Bitcoin के पेयर में एकदम स्टेबल है, ना ही तो कुछ चेंजेस हो रहे हैं Bitcoin के पेयर में, एकदम स्टेबल है। लेकिन यहाँ पर इसका मतलब ये है कि जो भी Bitcoin कर रहा है, जितनी परसेंटेज में Bitcoin गिर रहा है, उसी के ही नज़दीक में ही जो है वो ऑल्ट कॉइन्स भी गिर रहे हैं। और अगर Bitcoin अगर बढ़ रहा है तो उसी के साथ साथ ही पैरेलली जो है वो Bitcoin के साथ ही ऑल्ट कॉइन्स भी चल रहे हैं। तो इसमें कोई मेजर जो है यहाँ पर नहीं देखने को मिल रहा कोई भी चेंज। लेकिन अगर हम यहाँ पर वीकली चार्ट पर अगर हम आ जाएं तो हमको एक चीज़ देखने को मिलेगी यहाँ पर, और अभी एट प्रेजेंट ये पूरा कंप्लीट हुआ नहीं है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर ये जो है ये एक इस तरीके से ट्रायंगल बन जाए, जो कि एक फॉलिंग ट्रायंगल या फिर डिसेंडिंग ट्रायंगल बेसिकली बन जाए, राइट। और कुछ समय में यहाँ पर अगर ये डोमिनेंस अगर समवेयर अराउंड यहाँ पर हिट करती है राउंड अबाउट, राइट, और उसके बाद मार्च मंथ के अंदर, और उसके बाद अगर ये धीरे धीरे करके फॉल करना शुरू करे कुछ ऐसे, राइट, तो फिर हमको यहाँ पर इस तरीके से चीज़ें जो है वो देखने को मिल सकती हैं। सो एट प्रेजेंट अभी यहाँ पर इस कुछ ऐसा कुछ सिनेरियो बन रहा है, लेकिन अभी यहाँ पे कोई भी पक्का नहीं है कि किस तरीके से क्या कुछ यहाँ पर बन रहा है। लेकिन अगर यहाँ पर अगर ये थर्टी एट थर्टी नाइन के नीचे अगर ये फिसला, थर्टी नाइन के नीचे अगर डोमिनेंस फिसला, तो, तो फिर हमको यहाँ पर जो है ये ऑल्ट कॉइन्स के अंदर राइज होने को दिखेगा। लेकिन यहाँ पर अगर ये ऊपर की तरफ निकलता है तो ऑल्ट कॉइन्स में और ज़्यादा बड़ी गिरावट आ सकती है। Let us take an example, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ एडा कॉइन की, राइट, तो एडा काफ़ी अच्छा ज़्यादा कॉइन लोगों को पसंद है। और एट प्रेजेंट अगर हम यहाँ पर देखें तो जो ये सपोर्ट आपको दिख रहा है जोन, राइट, नीचे मैंने ये सपोर्ट जोन बना रखा है, राउंड अबाउट ये शुरुआत होती है इसकी वन डॉलर से, और नीचे यहाँ पर नीचे जो जाता है वो नाइन्टी वन सेंट्स के आसपास जाता है। अभी तक अगर हम वीकली कैंडल अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर एडा का वीकली कैंडल वन डॉलर के ऊपर ही क्लोज हुआ है। अगर हम पिछले करीब करीब एक साल की बात करें तो पिछले एक साल में ऐसा नहीं हुआ कि वन डॉलर के नीचे कभी भी आकर एडा की जो है वीकली कैंडल क्लोजर हुआ हो, लेकिन आज है संडे और संडे को वीकली कैंडल क्लोजर होता है जब डे एंड होता है तो, तो यहाँ पर हो सकता है कि जिस तरीके से एट प्रेजेंट सिनेरियो चल रहा है और ये वन डॉलर के नीचे अगर यहाँ पर कैंडल अगर वीकली कैंडल क्लोजर हुई तो यहाँ पर ये भी फर्दर और बेयरिश हो जाएगा। आपको याद होगा कुछ समय पहले जब मैंने एडा के लिए ये चीज़ कहा था अपने एक लाइव सेशन के अंदर, जहाँ पर मैंने ये चीज़ कहा था कि जब तक एडा इस लेवल तक नहीं आ जाए फोर्टी सेंट्स के आसपास, मैं इसको पर्सनली बाय नहीं करूंगा, चाहे वो कुछ भी हो, कैसा भी सिचुएशन हो, मैं इसको बाय नहीं करूंगा, क्योंकि इसके अंदर मेरे को इतनी ज़्यादा ग्रोथ की चांसेस दिखती ही नहीं है फिलहाल के लिए। और बहुत सारे यूट्यूबर्स थे जो कि एडा के लिए बहुत कुछ कह रहे थे कि नहीं बहुत अच्छा कॉइन है। Of course fundamentally it's a good coin, fundamentals इसके बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन फंडामेंटल्स सब कुछ नहीं होते। यहाँ पर मार्केट में जब ट्रेडिंग की बात होती है तो कुछ कॉइन्स फंडामेंटली अच्छे होते हुए भी ओवर वैल्यूड होते हैं, तो अगर वो ओवर वैल्यूड होते हैं तो इसी वजह से उसके अंदर जो है करेक्शन आती है। फंडामेंटल अच्छा होने का मतलब ये नहीं है कि सारा का सारा कैपिटल उसी कॉइन के अंदर घुस जाएगा, यहाँ पर करेक्शन भी आती है, मार्केट के अंदर डाउन ट्रेंड भी आता है, सारी चीज़ें आती हैं। हो सकता है कि यहाँ से मार्केट बाउंस भी कर जाए, कैंडल क्लोजर यहाँ पर ना हो, डेली कैंडल क्लोजर संडे है तो क्या हुआ, क्या यहाँ पर मार्केट वापस पूरे दिन के अंदर रिवर्स नहीं कर सकता? ऑफ कोर्स कर सकता है, क्योंकि अभी इस समय पर बारह घंटे से ज़्यादा का समय जो है वो बाकी है। तो अगर यहाँ पर मार्केट अगर बाउंस करता है और वापस ऊपर की तरफ भी अगर जाता है, अगर हम इसको भी अगर ये चीज़ मान लें कि ये फिफ्थ वेव ऊपर का टॉप लगा था और यहाँ पर ये ए वेव करेक्शन है कुछ इस तरीके से, तो बी वेव क्या ऊपर की तरफ नहीं जा सकती? ऑफ कोर्स ऊपर की तरफ बी वेव जा सकती है, लेकिन सी वेव में ये वापस नीचे की तरफ जा सकता है। लेकिन ये ऑफ कोर्स मेरे को ये नहीं लगता, इस ऐसी कोई उम्मीद नहीं लगती कि जिसमें ये अपना अभी तक का जो जो हाई बनाया है करीब करीब तीन डॉलर थ्री पॉइंट वन जीरो के आसपास, ये इसको ब्रेक कर कर ऊपर की तरफ चला जाए। It would be very difficult for ADA to break this high. ऐसे ही बहुत सारे और कॉइन्स हैं। अगर मैं सोलाना की भी बात करूं तो सोलाना यूएसडीटी का पेयर यहाँ पर खोलते हैं। सोलाना में भी कुछ इसी तरीके की चीज़ें हैं जो कि मैंने आपको पास्ट में भी एक्सप्लेन करी थी। यहाँ पर देखिए मैंने बना भी रखा है ये बी वेव का, तो आप देख सकते हैं कि A wave down and then B wave up it can go and then C wave again it can come down, right. तो कुछ इस तरीके से चीज़ें हो सकती हैं। So we'll have to just wait and watch कि क्या कुछ होना है। और एक करेक्टरिस्टिक और बता देता हूं आपको बी वेव का, जो कि बी वेव यूजुअली जो देखा जाता है, बी वेव में यूजुअली देखा जाता है कि मार्केट जो है वो बहुत तेजी से ही अपना जो है परफॉर्मेंस देता है। मतलब कि यूजुअली जो बी वेव होती है that is the fastest wave in entire one two three four five A B C, right. तो ये जो टोटल मिला के आठ वेव हुई, पांच वेव पहले और तीन वेव करेक्शन के टाइम पे, इसमें जो सबसे फास्टेस्ट वेव होती है, मैं लॉन्गेस्ट नहीं कह रहा, मैं फास्टेस्ट बोल रहा हूँ, राइट। फास्टेस्ट वेव हो सकती है जो कि हो सकती है बी वेव, राइट। तो वो जो है यहाँ पर बी वेव काफी से तेजी से ऊपर भी जा सकती है। बहुत स्लो डाउन अभी मार्केट चल रहा है, बहुत ज्यादा यहाँ पर लोग जो है, कुछ लोग तो पैनिक भी कर रहे हैं।
लेकिन जब भी ये बी वेव जो है एक तरीके से क्लियर इंडिकेशन मिलेगा कि this is a B wave, market को जैसे ही क्लियर इंडिकेशन मिलेगा वैसे ही बहुत तेजी से ऊपर की तरफ निकलता है बी वेव, और उसके बाद जो है वो मार्केट अपने तरीके से परफॉर्म करने की यहाँ पर कोशिश करता है और काफ़ी अच्छे जो है वो रिजल्ट दे देता है बी वेव के अंदर। लेकिन बी वेव का सिर्फ यही यही चीज़ सिनेरियो है कि वो कभी भी यहाँ पर ऑल टाइम हाई जो है वो ब्रेक नहीं करता, राइट। तो ये सारा सिचुएशन है, ये सारी चीज़ें हैं जो कि आप सब लोगों को एक्सप्लेन करी। एंड uh, कुछ समय बाद हम लोग और चीज़ों पे भी बात करने वाले हैं यहाँ पर मार्केट के बारे में कि बहुत सारे लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं कि हंड्रेड के जाना चाहिए Bitcoin को या नहीं। इन सब चीज़ों के बारे में भी बात करेंगे कि क्या इस साल के अंदर हंड्रेड के जाएगा Bitcoin या नहीं जाएगा, क्या अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, इन सब चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे आने वाले कुछ वीडियोज़ के अंदर। तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा, आपको कुछ सीखने को मिला होगा आज के इस वीडियो के अंदर technical analysis point of view से। और अगर मार्केट ने कुछ इसी तरीके से एबीसी करेक्शन जो है यहाँ पर लिया तो हम बी वेव में यहाँ पर उम्मीद करते हैं कि हम यहाँ पर जो देखने को मिलेगा हमको यहाँ पर बी वेव वो लगभग लगभग हमको मई जून के आसपास जो है वो देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोग बहुत बहुत धन्यवाद। फिलहाल के लिए आपको जो भी आपको कमेंट करना हो, जो भी आपको यहाँ पर सजेशन हो आप सब लोगों की हमारे वीडियो से रिलेटेड, आप ज़रूर पोस्ट करके बताइएगा। शेयर कीजिएगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में, और लाइक का बटन तो डेफिनेटली दबा ही दीजिएगा। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आप सब लोग बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।